नमस्कार सभी को। और जैसे कि एक तरफ AFC champions league चालू है, वहीं दूसरी तरफ हमारा ATK Mohun Bagan अब अपना महाअभियान जो है AFC cup 2022 वो शुरू करने वाला है। तो अभी है क्वालिफाइंग दौर, तो क्वालिफाइंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना। इसमें ही तो पता चलेगा ATK Mohun Bagan पहुंचेगी कि नहीं ग्रुप स्टेज तक, क्योंकि वहां पर उसका दूसरा जोड़ीदार जो है Gokulam Kerala FC, वो इंतजार कर रहा है कि भाई ATK Mohun Bagan जल्दी पहुंचो तो अपन आगे का खेल बढ़ाएं। तो भाई अब ATK Mohun Bagan आपको पता ही है, एकदम एवर रेडी, एकदम तैयारी से है कि AFC cup में अपना स्टार्टिंग करे और फिर दिखा देंगे जलवा, है ना। नए कोच के साथ, नई उमंग के साथ, एकदम नए कुछ प्लेयर्स के साथ बिल्कुल तैयार है। आपने पिछले सीजन में तो देखा ही था AFC cup में उनका जो एंड हुआ था वो बड़ा ही दुखद हुआ था, एकदम मतलब गोल की झड़ी लग गई थी उनके खिलाफ। तो इस वर्ष हमको थोड़ी उम्मीद है कि भाई जुआन फरेंडो की टीम है, बॉल पोजीशन और नई टैक्टिक्स और मतलब कमाल कुछ देखने को मिलेगा। तो बात करें अगर हम अभी क्या है, तो अभी तो क्वालिफाइंग दौर है, तो पहला मैच है। अब पहले मैच की हम बात करें तो हमारा जो मैच है भैया श्रीलंका की टीम से। अब जब मैं नाम लेता हूँ श्रीलंका की टीम, तो आप में से कई फैंस जो है football के, हमारे भारतीय footballfans या ATK Mohun Bagan के फैंस, ये खुशी से झूम उठेंगे, अरे अरे श्रीलंका की क्लब से ही तो मैच है, ये तो निकल ही जाएगा। यही गलती नहीं करना है आपको, ठीक है। यही सोचा था हमने सैफ कप में, क्या कि अरे श्रीलंका से तो मैच है और श्रीलंका से हमने खेल लिया ड्रॉ, है ना, और फिर रो रहे थे अपन। तो यही ये गलती जो है ना, जल्दी में ही गलती होता है, है ना। तो वही, तो अभी क्या है कि अभी ब्लू स्टार क्लब जो है श्रीलंका का, इसमें बहुत दिग्गज प्लेयर तो नहीं है, 3 फॉरेनर मैंने उनकी टीम में देखे हैं, 3, वो भी अफ्रीकन प्लेयर्स है, not any European player. तो 3 उनके पास अफ्रीकन प्लेयर्स है, बाकी मेरे ख्याल से सब लोकल प्लेयर्स हैं, ठीक है। और वहीं पर आप टीम कंपैरिजन देखिए ATK Mohun Bagan का, तो आप देख सकते हैं एकदम पेटी पैक, एकदम धारदार हथियारों के साथ बिल्कुल तैयार है गोलीबारी करने के लिए। तो ऐसी टीम है ATK Mohun Bagan उसके खिलाफ। तो आप सोचेंगे अरे ये तो इतनी स्ट्रांग टीम है। तो ऐसा देखिए, football में कोई कितना ही बड़ा प्लेयर हो, कोई कितनी बड़ी लीग का खेल के आ गया हो, कभी भी जो है ना वो रुख इधर उधर हो जाता है मैच का। तो अब ब्लू स्टार की बात करें तो ब्लू स्टार पहला मैच जीत के आई है और अब उन्होंने दूसरा मैच है उनका, ठीक है। तो पहला मैच उन्होंने खेला नेपाल के क्लब से, ठीक है। अब नेपाल के जो क्लब है उन्होंने शायद यही गलती कर दी, अरे श्रीलंका से तो मैच है, यूं यूं निकलेगा यूं, यही गलती कर दी। अब क्या हुआ मैच, आपने अगर थोड़ा उसको देखना, वो मैच को मतलब पूरा मत देखना, उनकी थोड़ी सी हाईलाइट्स देखना उस मैच की, तो आपको पता चलेगा कि श्रीलंका जो टीम, वो जो श्रीलंका का क्लब है ब्लू स्टार FC, उसका जो स्ट्राइकर्स है वो भी बहुत क्लेवर है। भले वो आप बोलेंगे अरे उतनी क्वालिटी कहाँ रही, ये कहाँ तो वो कहाँ, क्लेवरनेस तो है उनके अंदर। उन्होंने जो 2 गोल मारे हैं आप देख सकते हैं कि कैसे मारे है ना। उन्होंने डिफेंसिव वॉल ब्रेक करी है उनकी, है ना, डिफेंसिव लाइन जो है ब्रेक करके गोल मारा है, ठीक है, श्रीलंका ने नेपाल के ऊपर। तो आप बोलेंगे अरे नेपाल भी कौन सी, नेपाल का क्लब कौन सा बड़ा चैंपियंस लीग क्लब था। देखिए शुरू में यही लगता है अरे है ना, शुरू में हर इंसान जो है सामने वाले को अंडर एस्टिमेट करता है और बाद में उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो देखिए ब्लू स्टार FC के जो स्ट्राइकर से काफ़ी क्लेवर है, ठीक है। और football में एक चीज़ होती है कि एक छोटी सी गलती और छोटी टीम भी बड़ी टीम पे गोल मार सकती है, है ना। और अगर छोटी टीम बहुत खतरनाक टैक्टिकल चीज़ें अपना ले तो बड़ी टीम भी छोटी टीम पे गोल नहीं मार पाती है। आपने देख लिया था पिछले सीजन के AFC champions league में FC Goa के मैचेस, ठीक है ना। आपको पता ही है कि मैं जो बोल रहा हूँ बिल्कुल सही पते की बात बोल रहा हूँ। तो ATK Mohan Bagan जो है ये किस तरह से मैच जीतेगी ये देखने वाली बात रहेगी। और या तो ये मैच बहुत ही एक तरफा रहेगा कि ATK Mohan Bagan एकदम गोल की झड़ी लगा देगी, या ये मैच कुछ पॉइंट के अंतर से ऐसा जो होता है ना वैसा रहेगा। देखिए ये बात बिल्कुल 100% सच है कि ATK Mohan Bagan एक बेटर साइड है और लगे तो इतनी बेटर साइड है कि ग्रुप स्टेज तक ये टीम जाएगी, इतनी बेटर टीम है, इसमें कोई दो राय नहीं है और कोई इसमें आपको कुछ काट भी नहीं सकता, ठीक है। लेकिन ये खेल है तो खेल में कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए हमको खेल के दोनों पहलू देखते हुए चलना चाहिए ना। तो ATK Mohan Bagan की साइड से आपको कुछ चीजें जो है बिल्कुल देखने को मिलेगी। एक तो बॉल पोजीशन, बहुत अच्छा गेम प्ले, ठीक है, बहुत अच्छी स्ट्रेटेजीज, बहुत अच्छे अटैक्स, बहुत अच्छी डिफेंस, ये सब चीजें आपको पूरी सब चीज देखने को मिलेगी ATK Mohan Bagan के साइड से। और ब्लू स्टार के साइड से आपको उतनी ज्यादा चीज मैं नहीं बोलूंगा देखने को मिलेगी। उनको ही पता है कि ATK Mohan Bagan एक बेटर टीम है और उनके अगेंस्ट उनकी स्ट्रेटेजी बिल्कुल अलग रहेगी जो उन्होंने नेपाल के अगेंस्ट खेली थी, है ना। तो अब वो पूरी डिफरेंट स्ट्रेटेजी के साथ आएंगे, इसलिए अपन बहुत ज्यादा उनके ऊपर बात नहीं कर पाएंगे कि भैया क्या है क्या है, ठीक है। तो मैं बात करूंगा सिर्फ ATK Mohan Bagan के, जिसको हम पूरे साल से फॉलो करते आए हैं, जिनको हमने सीजन में देखा हुआ है। अब ब्लू स्टार को तो हमने देखा भी नहीं है कैसा खेलती है ना, थोड़ी बहुत हाईलाइट देखी उससे कैसे बता दें कैसा खेलती है, लेकिन एक क्वालिटी का अंदाजा लगा सकते हैं बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब मैं तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाऊंगा उसके बारे में। आपने मैच वैच देखेंगे तो आप देख लेना, और या श्रीलंका लीग देखते होंगे आप, बहुत बड़े football के बड़े मसीहा होंगे तो फिर आपको पता होगा, ठीक है। तो मैच में मज़ा आने वाला है और बस मैं इस वीडियो के माध्यम से यही बोलूँगा कि भाई ATK Mohan Bagan एक बहुत ही अच्छी टीम है इस सीज़न। ISL में भी बहुत अच्छी टीम थी, वो तब सेमीफाइनल में बेचारी जीत नहीं पाई ना, तो बहुत अच्छी टीम है ATK Mohan Bagan और बिल्कुल बहुत आगे तक का सफ़र तय करेगी। अगर AFC cup में आप उनका अगर रास्ता देखें तो आगे तक जाने वाली टीम है, तो मजा आएगा। और आप क्या उम्मीदें रखते हैं ATK Mohun Bagan से? तो अभी तो पहला मैच है, इसके बाद दूसरा मैच भी आएगा, दूसरा क्वालिफाइंग मैच, फिर उसका ग्रुप स्टेज, बहुत लंबी कहानी है। और गोकुलम की बातें भी हम बाद में करेंगे, जब वो पूरा ग्रुप उनका पूरा बंद हो जाएगा ना, पूरी टीम्स आ गई ग्रुप में, तब हम वो पूरी बातें करेंगे। अभी अपन केवल ATK Mohun Bagan के मैच है तो उसकी बात करते हैं कि नहीं। तो आप बताइएगा आपको किस तरह से एक्सपेक्टेशन है ATK Mohun Bagan से, क्या आप देखना चाहते हैं उनके साइड से? आप ATK Mohun Bagan fan होंगे तो आप क्या एक बदलाव देख रहे हैं इस टीम को, किस तरह से देख रहे हैं कि ये जो टीम है इसको आप कितने लंबी आगे जाएगी ऐसा आप समझ रहे हैं, ठीक है। जो भी आपके दिमाग में है बिल्कुल बताइए, ठीक है। मेरे दिमाग में जो बात थी ये मैच से रिलेटेड ब्लू स्टार के खिलाफ, वो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अब बाकी आप मुझे थोड़ा बहुत आप बता दीजिए, आपने क्या देखा, आपने क्या समझा, आप क्या देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फिर इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।